जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे channel ExMuslim Sahil Official पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा।
हेलो। कैसे हैं साहिल भाई?
जी मुस्लिम आलम साहब, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
अरे जबरदस्त साहब, मैं इधर ही रहता हूँ मैं।
अरे वाह, मोमिन है।
हाँ, वो- बड़ा फैन हूँ भाई आपका, एक्स मोमिन ही हूँ, मतलब आपने ही मेरे को ये छुड़वा दिया मतलब।
अरे भाई, तो अपना लोकेशन वेकेशन क्यों बता रहे हो आप?
मतलब कोई नहीं, मुंबई में रहते हैं भाई, कोई टेंशन नहीं है। मैं तो इतना मेरा सपना है ना कि मैं कभी आऊँ धारावी बिस्मिल्लाह होटल से आपके लिए कीमा पाऊँ लेके भाई।
और क्या बात है, क्या बात है।
बड़ा फैन हूँ आपका मैं। अभी खाए कि नहीं, उधर जाते वाते कि नहीं आप अभी बिस्मिल्लाह होटल में?
नहीं भाई, कहाँ जाएंगे, मैं जाऊंगा तो फिर मेरा गर्दन मिलेगा आपको, कीमा मेरी लाश को खिलाना पड़ेगा आपको।
<laughs> मैं लेके आ जाता हूँ ना इधर ही, अपन कार्टर रोड से ही घूम के आया अभी थोड़ी देर पहले मैं।
अच्छा अच्छा, तो ये कब तक आप मोमिन थे?
पिछले साल तक भाई। आपका चैनल आया, एक्स मोमिन बन गया भाई।
अच्छा, तो नमाजें वमाजें पढ़ते थे?
हाँ पढ़ता था, बहुत पढ़ता था भाई, कल जुमा भी पढ़ के आया।
बहुत पढ़ते थे। हाँ।
हाँ मैं सुनना है, मुझे सुनना है मुंब्रा में आपके बारे में बता रहे हैं वो बयान में, ExMuslim चैनल के बारे में।
अरे सब जगह बता रहे हैं ना भाई। हाँ <laughs> सब जगह चालू है। <chuckles>
<laughs> साहिल भाई पूरे इंडिया में एकदम। मालूम है क्या, मैं एक अच्छा काम किया कि मैं चैनल सब्सक्राइब करके रखा हूँ, तो वो आ रहा है मेरे को।
हम्म।
नहीं तो अभी क्या हो रहा है ना, वीडियो में जाता हूँ ना, वीडियो सेक्शन में तो आता नहीं है आपका अभी, मतलब वो सब्सक्राइब है ना तो जैसे।
हाँ तो भाई लोग, मैं बता देता हूँ, ये ब्लॉक लगा हुआ है ना इंडिया लोकेशन पे, इस वजह से मेन पेज जो है वो नहीं दिखता है।
हम्म।
कितना फॉलो करते थे आप पहले?
बहुत करता था भाई, अभी क्या बोलूं, मतलब बहुत नमाजें पढ़ना गिरी।
अच्छा।
मैं कमाल की बात आपको बताना चाहूंगा, थोड़ा लंबा हो जाएगा क्योंकि क्या सबको आपको टाइम देने का, तो मैं शॉर्टकट में बताता हूँ।
हम्म।
पहले मैं मोमिन था ना तो
बिल्कुल बिल्कुल, आप आराम से बताइए, क्योंकि देखिए ये जो चैनल है वो असल में एक प्लेटफॉर्म भी देता है ताकि लोग आके अपनी बात बताएं, ताकि आप जैसे जो दूसरे लोग हैं जो हिचकिचाते हैं, और हो सकता है कि आपकी स्टोरी अलग हो और आपकी स्टोरी किसी के लिए इंस्पिरेशन बन जाए। तो मैं पूरा मौका देता हूं, आप बताइए और हम सुनेंगे, बताइए।
हाँ बता रहा हूँ, मालूम है क्या, बगल में ही मस्जिद है भाई। <laughs> सुनेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी।
अच्छा। <laughs>
तो मुंबई का तो मालूम है, इतने बांद्रा के बगल में मस्जिद रहती।
जी।
अभी मैं बता रहा हूँ आपको कि जैसे ये जब मैं मोमिन था ना, अभी तो अब मेरी उम्र 23-24 साल है भाई, ठीक है।
हम्म।
और मोमिन तो मैं मतलब पिछले 1-2 साल पहले तक था, तो मैं बहुत नमाजें वगैरह।
अच्छा, एकदम से पर्सनल इंफॉर्मेशन भी ना बताएं जिससे आपको बाद में प्रॉब्लम हो, ठीक है भाई?
राइट, ओके।
हम्म।
तो मतलब बहुत नमाजें वगैरह पढ़ना, सारी चीजें पाबंदी के साथ, और मेरे घर की फाइनेंशियल कंडीशन बिल्कुल ठीक भी नहीं थी, तो मेरे को ऐसा लगता था कि इस तरह से मतलब बचपन से ब्रेन वॉश हुआ था ना साहिल भाई, कि मेरे को ऐसा लगता था कि नहीं यार सच में मैं, बल्कि मैं तो आवाज निकाल निकाल अंदर से दिल से रोता था मैं ऊपर वाले के सामने, ठीक है।
हम्म। हम्म।
और इतना दुआ करना, मेरे अब्बा की तबीयत खराब, घर में अम्मी का मसला, काफी कुछ ये वो, और काम भी करता था भला बुरा अपना इधर कैटरिंग वेटरिंग का। मैं सोचा चलो यार नमाजें वगैरह पढ़ेंगे सब ठीक हो जाएगा ये वो, बट कुछ भी नहीं, कभी भी मेरे को ऐसा फील ही नहीं हुआ कि कुछ चेंजिंग या इम्प्रूवमेंट आ रही है।
हम्म। हम्म।
मतलब एक दिन से अचानक से मेरे यूट्यूब पे ही आया हारिस सुल्तान, वो गालिब भाई लोग के वीडियो देखे। वो बचपन से ना मेरे को डाउट्स तो रहता ही था भाई कि इसमें मतलब रियलिटी है या नहीं, क्योंकि बहुत सारी चीजें, मुझे म्यूजिक का बहुत शौक है साहिल भाई, ठीक है।
हम्म।
और म्यूजिक क्या है ना अपनी कमजोरी है, म्यूजिक अपनी कमजोरी है, और वही चीज क्या है ना हराम है।
अरे वाह। हम्म।
तो मैं सोचा यार कि ये जिस चीज के बिना मैं रह नहीं सकता, वही चीज इसमें हराम है। और मेरे को कभी कभी ऐसा लगता था यार कि ऐसा क्यों है।
हम्म।
और बहुत सारी चीजें ना कि अल्लाह, मेरे को ना बचपन 5-6 साल का था तो कभी कभी तो ख्याल में आता ही था कि यार जब अपना islam मजहब ही सबसे अच्छा है तो दुनिया में इतने सारे, अल्लाह ताला ने इतनी कंफ्यूजन क्यों क्रिएट करके रखी है, वो चाहे तो क्लियर कर सकता है। तो ये बचपन में जब आप छोटे रहते हो तो क्या करते हो, अपने बड़े बुजुर्ग से सवाल करते हो ना। तो मैंने भी ऐसे अम्मी से एक बार पूछा, है ना, मैंने पूछा अम्मी से कि क्या है, मतलब ऐसा क्यों है।
हम्म।
तो आप जानते हैं ना कि ऐसा ही करते हैं लोग, के बोलते हैं कि नहीं ऐसा नहीं सोचना चाहिए, बहुत गुनाह होता है, ऐसा वैसा, है कि नहीं साहिल भाई?
बिल्कुल बिल्कुल वही कहते हैं, हाँ।
आवाज आ रही है क्या
आ रही है, क्लियर है एकदम, आप बोलते जाइए।
भाई? एक सेकंड में ना, मेरे को ऐसा लग रहा है ना ब्लूटूथ का वो इशू है। हाँ अभी आएगी। हाँ साहिल भाई अभी आवाज आ रही है?
आ रही है, पहले भी आ रही थी भाई, आप बोलिए बिंदास।
हाँ वो, हाँ तो मैं ये कह रहा था कि मैं बचपन से मतलब सवाल, क्वेश्चन, आप अपने स्ट्रीम में या फिर बाकी लोग ये कहते हैं ना कि क्वेश्चन करना सीखो, तो क्वेश्चन करने वाला मेरा माइंड ना बचपन से ही था।
हम्म।
तो मैं बचपन में पूछता था, और 10 साल 11 साल का हुआ तो सवाल कुछ ना कुछ बीच में आते रहते थे। तो मेरे को ऐसा लगता था ना कि नहीं यार मैं भटक रहा हूँ थोड़ा सा, मैं ये अच्छी बात नहीं है, मतलब ये वो फिर वो जमात में निकल गया 4 दिन के लिए, तो उन लोग बोल रहे हैं कि ये है वो है, खूब ब्रेन वॉश किए बहुत सारा, तो मैं हो भी गया था।
हुँ, 3 दिन की जमात में गए होंगे।
हाँ, वो 3 दिन की जमात में गया। <laughs> फिर उसके बाद बहुत सारी चीजें हुई, मतलब जिंदगी में उथल पुथल, म्यूजिक से रिलेटेड, फैमिली इश्यूज देख के, तो मैं यही सोचता था कि यार ये कुछ शॉर्ट आउट नहीं हो रहा है जिंदगी में, कुछ मसले हल नहीं हो रहे हैं, ये है साला हकीकत में है भी नहीं, खुदा अपना है कि नहीं है, इतनी सारी चीजें हो रही हैं, कभी कुछ होता नहीं है।
हुँ,
और मैं खूब नमाजें पढ़ना वगैरह सब कुछ करता, कुछ भी सॉल्व नहीं हुआ। अब पिछले साल अचानक से सब भाई लोग को, आप लोग जो आए ना अचानक से यूट्यूब पे, तो मैं एकदम वो ऐसा लगता है ना कि जैसे किसी प्यासे को कुआं मिल जाता ना भाई, वैसी फीलिंग आ गई।
हुँ, हुँ, हाँ,
मैं धड़ाधड़ धड़ाधड़ चीजों को मैं समझ के, क्योंकि Quran तो हम लोग क्या पहले भी पढ़ते थे। हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है साहिल भाई कि 90% से ज्यादा इंडियन मुस्लिम्स ना तर्जुमे के साथ पढ़ते ही नहीं है।
नहीं पढ़ते, सही बात है।
तो मैं चीजों को समझना शुरू, और मेरे को सबसे बड़ा झटका कब लगा भाई कि मोहम्मद की शादी का सुना ना 6 साल की बच्ची से, और ये लौंडियों के बारे में, मैं शौक हो गया भाई, ये सब बारे में पता ही नहीं है लोगों को साहिल भाई।
हुँ, हुँ,
मतलब ऐसा ना, आप साहिल भाई सोचो, मैं इतना एग्रेसिव था पहले जब मैं मोमिन था, तो इतना ज्यादा गुस्सा अंदर, कोई नमाज नहीं पढ़ता तो उसको ऐसी नजर से, और वो जेंडर इक्वालिटी भी अपने अंदर वैसी सोच नहीं थी लड़कियों को, मतलब अब आप समझ रहे हो ना कि इस तरह से कि अरे बेपर्दा है तो ऐसी है वैसी है बुरी है।
बिल्कुल,
लेकिन जब से मैंने मजहब छोड़ा ना, सबके लिए एक मन में एक बराबर की इज्जत आ गई है कि अगर मैं मर्द हूँ या लड़की है तो इसका भी वही हक है, इनको भी वो राइट्स मिलने चाहिए जो हमें मिल रहे हैं। तो ये इतनी हिपोक्रेसी इस मजहब में भरी हुई थी ना भाई, मतलब मैं तो यही बोलूंगा भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आप लोग मेरी लाइफ में आए हैं।
सही बात।
और मतलब वही है, अम्मी अब्बा का 18-20 साल का आप सब आप लोगों ने मतलब पानी फेर दिया। अभी क्या बोले, कभी कभी ऐसा लगता भी है <laughs> मतलब फिर मैं सोचता हूँ नहीं यार अच्छा ही हुआ साहिल भाई अपने भाई जैसे आए लाइफ में और हमें सही राह दिखा दिया।
अभी क्या सोच है आपकी islam के बारे में और रसूलुल्लाह के बारे में?
और अभी तो वो क्या बोलने का, वो क्या बोलूं मैं ऐसे इंसान के बारे में, मैं तो शौक होता हूँ जब मैं धीरे धीरे चीजें और पता चल रही है, और ऐसे घटिया इंसान को मतलब सबने ऐसा आइडल बना रखा है। मतलब ये ऐसी चीजें ना, अब शुरुआत में क्या हुआ, मेरे को अंदर क्यूरियोसिटी आ गई साहिल भाई, मैंने एक दो लोगों से शेयर किया, वो मेरे दोस्त लोग भी छोड़ गए मुझसे।
हुँ, छोड़ दिए?
हाँ, दोस्ती छोड़ दी उन लोगों ने, बोला ये
अच्छा दोस्ती छोड़ दी, ओके, मेरे को लगा islam छोड़ दिया।
हाँ, एक आध दोस्तों ने छोड़ा भी,
हुँ,
उनको छोड़ने पर मैंने मजबूर भी किया। वो मतलब वो जब सच्चाई, वो 2 महीने बात नहीं की, बट तीसरे महीने मेरे को कॉल कर रहा, बोल रहा भाई सही कह रहे हो यार <laughs> ये क्या है ये सब वीडियोस वगैरह मैंने आपका सेंड करा उसको, छोटे छोटे क्लिप्स वगैरह, है ना।
हुँ, ज़बरदस्त, ज़बरदस्त।
और म्यूजिक
तो अभी खुश हैं आप?
बहुत खुश हूँ भाई। और भी सबसे बड़ी बात तो मैं बताना ही भूल गया कि जैसे जब तक मैं मोमिन था ना, कसम खा के बोल रहा भाई, 10-12 हजार रुपए महीने।
आवाज़ ब्रेक हो रही है आप आवाज़ ब्रेक हुई थी।
जी हाँ,
फिर से एक बार रिपीट करिए, क्या बोला आपने?
मैं ये कह रहा हूँ भाई कि मैं सबसे बड़ा सच बता रहा हूँ आप लोगों, मतलब ऑडियंस को ऐसा ना लगे कि मैं झूठ बोल रहा हूँ या कोई शो ऑफ कर रहा हूँ, मैं सच बता रहा हूँ, कसम, माँ कसम।
हाँ।
मतलब जब तक मैं मोमिन था ना भाई, मैं मजाक नहीं कर रहा, सिर्फ 10-12 हजार रुपए की नौकरी वोकरी कर रहा था, छोटे मोटे काम कर रहा था, कॉल सेंटर इधर अपना घनसोली में इधर उधर। बट अभी ExMuslim हुआ, जबकि वो मुस्लिम में तो है ना कि रोजी का मालिक अल्लाह है, अल्लाह बरकत देता है रोजी में, हम मेहनत करते हैं। तो मेरे साथ उल्टा हुआ, जब तक मैं मोमिन था अच्छे पैसे नहीं कमा रहा था, जब से ExMuslim हुआ भाई, भाई 2 लाख रुपए महीने कमा रहा हूँ भाई। अभी बाइक खरीदी 15 दिन पहले।
क्या बात है भाई! क्या बात है!
तो ये उल्टा ही हो गया भाई मेरे साथ। मैंने कहा यार ये तो <laughs> अभी क्या होने लगा
हाँ, हाँ। लेकिन अभी आपको आप निकल गए तो आपको ये जो हूरें बताए हैं और मौलाना साहब जो बता रहे थे किस तरीके की हूरें मिलने वाली थी, ये तो आपका नुकसान हो गया फिर।
तो लाइफ। <laughs> बहुत बड़ा नुकसान हो गया भाई।
<chuckles>
भाई फुल मजे लेते हैं आप, फुल मजे लेते हैं भाई कसम से।
<laughs>
प्लीज भाई साहिल भाई यार, कभी आता हूँ पर्सनली बात करूँ, मैं आता हूँ कीमा पाव लेके बिस्मिल्लाह होटल से भाई, मजाक नहीं कर रहा भाई। कार्टर रोड में अपन बैठ के खाएंगे, दूर से मेरे को आप हाथ देखा देख लेना आप मेरे को कि मैं जिहादी हूँ नहीं हूँ, वो आप कंफर्म होना, फिर अपन बैठ के उधर जिधर वो कॉन्सर्ट कॉन्सर्ट वगैरह होता है ना, उधर बैठ के अपन खाएंगे भाई।
चलिए। हाँ।
प्लीज भाई, वो इंटरनेट पे बात करके मजा नहीं आता, मतलब पर्सनली मैं मिलना चाहूंगा, मैं समझ रहा हूँ आपको सेफ्टी का भी थोड़ा रहेगा, बट सच में भाई यार आपको ना दिल से रिस्पेक्ट करता हूँ भाई मैं।
ठीक। सही हो गया। बहुत-बहुत शुक्रिया म्यूज़िक आलम साहब और म्यूज़िक आलम साहब के लिए एक गुलाब का फूल तो बनता ही है। देखिए हर स्ट्रीम में कोई ना कोई ExMuslim आता है और वो स्टोरी बता रहा है और ये बहुत ज़्यादा नीचे से ऊपर तक मिर्ची लगाएगा उन मौलवी मौलानाओं के लिए जो दिन-रात कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से हमारे जो नौजवान हैं वो भटके नहीं।
हम्म।
लेकिन यहाँ तो लोग निकलते जा रहे हैं, उनको समझ में आ रहा है। तो मेरा एक लास्ट सवाल आपसे ये है जाने से पहले कि भाई क्या जब आपने हमारा चैनल देखा, तो आपने ये नहीं देखा कि हमारे जो सवालात है, उस पे दूसरे जो मौलवी हज़रात हैं उनका क्या कहना है?
जी, क्या क्या पूछा साहिल भाई आपने?
मैं बोला कि जब आपने हमारा चैनल देखा और जो हम जो भी सवालात उठा रहे थे, तो आपने ये नहीं देखा कि हमारे मौलवियों के पास इन सवालात का, इन एतराज़ात का कुछ जवाब है या नहीं है? और अगर देखा तो आपको वो क्यों कन्विंसिंग नहीं लगा?
कुछ नहीं भाई, क्या जवाब उन लोग के पास। मैं तो पिनाज के साथ शो भी देखा आपका न्यूज नेशन पे, वो तो बोलती बंद हो जाती उनकी, बस वो एक तो चिल्लाने लगा था हैदराबादी मौलाना, वो मेरे को हंसी आती है ना, कभी कभी हंसना होता है तो मैं देख लेता हूँ।
हाँ।
इन लोग के पास कोई जवाब नहीं है साहिल भाई, क्या जवाब है? ये पूरी तरह से एक्सपोज हो चुके हैं। और अभी आप अच्छा कर दिए भाई कि आप अपना फेस छुपा रहे हैं भाई, क्योंकि क्या है ना, जैसे जैसे फॉलोअर्स बढ़ रहे हैं लोग अभी आपको जानने लगेंगे, आप सेलिब्रिटी हो गए हो। मतलब मैं बोलूँ इंडिया के ना आप ExMuslim सेलिब्रिटी हो भाई। टीवी पे भी इतनी बार आ गए। अम्मी को एक दिन दिखाया मालूम, अम्मी क्या बोल रही देखिए, ये कौन है, ये कमीना है, ये कौन है, खूब गालियां वालियां दे रही मालूम। <laughs> भाई कसम से अम्मियां तो गाली देती, लेकिन अभी क्या लड़कों को सुधार दिया आपने।
<laughs> चलिए, बहुत खुशी हुई आलम साहब, और मैं उस दिन का इंतज़ार करूंगा जब मुंबई में भर भर के ExMuslims होंगे और इतने होंगे कि मोमिन हज़रात जो है ना वो परेशान हो जाए और सुधर जाए।
हाँ भाई, एकदम भाई। बट भाई आप मेरे को प्रॉमिस करो कि अपन दोनों कभी ना कभी इन फ्यूचर साथ में जरूर कीमा पाव खाएंगे, क्या बोलते भाई?
खाएंगे, खाएंगे, कीमा पाव खाएंगे।
खाएंगे भाई, खाएंगे, एक नंबर। जय महाराष्ट्र भाई।
जय Maharashtra, जय छत्रपति शिवाजी महाराज।
Bye, take care.
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। और ये थे नौजवान आलम साहब, और मुझे बहुत दिल से खुशी हुई कि भाई हमारे नौजवान जो है वो देखकर उनकी आंखें खुल रही है। So it's amazing, it's really really amazing. Thank you so much.